नमस्कार किसान भाइयों, अन्नदाता सलाहकार यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप सभी जो भी संतरे की खेती करते हैं, जिनके कमेंट मुझे मिलते रहते हैं कि फरवरी में बाहर लेने के लिए कौन सा बेसल डोज डालें और किस प्रकार से हम तरीका जमाएँ इरिगेशन का, जिससे कि हम अच्छा फूल टिका सकें और बाहर का अच्छे से फ़ायदा लें। तो किसान भाइयों जो किसान भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे दिए गए बेल आइकन घंटी के बटन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे कि आपको समय समय पर नई नई जानकारियाँ मिलती रहे। तो किसान भाइयों, सर्वप्रथम अपन बात करते हैं बेसल डोज के लिए कौन से फर्टिलाइज़र का उपयोग करें। तो किसान भाइयों, सबसे पहले आप अभी आज अपन बात करें, अभी चल रहा है जनवरी का महीना और अभी इसके अंदर कौन सा खाद डालें हम और कब पानी पिलाएं। तो किसान भाइयों, ये मिट्टी पर निर्भर करता है आपके खेत में कौन सी मिट्टी है, कितने समय की आपने तान लगा रखी है। तो अभी फर्टिलाइज़र की बात करें तो इसमें सबसे पहले फर्टिलाइज़र अपन को जनवरी के महीने में दे देना चाहिए। और तान लगा रखी जिन्होंने भी किसान भाइयों के लंबी तान है, पौधे अच्छे से कमज़ोर हो गए हैं, तान लगी हुई है, खेच जिसको बोलते हैं लंबे समय से पानी नहीं पिलाना। इस खेत के अंदर अभी मिट्टी भी डाली गई है, तो इसको नहीं देखें आप, ये बहुत सारे किसान भाई एक्स्ट्रा मेहनत के रूप में डालते हैं। तो अगर आपका खेत की मिट्टी की बात करें, अगर ब्लैक मिट्टी है या चिकनी मिट्टी है जिसमें तान लंबे समय की लगानी पड़ती है, तो किसान भाई जनवरी आखिरी तक भी उसके अंदर फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं। और जिन किसान भाइयों के खेत कमज़ोर है, जल्दी तान लग जाती है, वो पहले खाद डाल सकते हैं। तो खाद के रूप में आप इसके अंदर सिंगल सुपर फास्फेट दो बैग या विभू, ये भी एक प्रकार से एसएसपी फर्टिलाइज़र है बायो, इसका भी उपयोग आप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर आप जिंक सल्फेट का उपयोग करें। साथ ही साथ इसके अंदर आप जिंक सल्फेट पाँच से आठ किलो के बीच में, इसके अंदर आप सल्फर भी डालें, डब्ल्यू डी जी अस्सी नब्बे परसेंट, छः किलो प्रति, मैग्नीशियम सल्फेट दस के जी का, बोरोन 500 ग्राम से एक किलो प्रति सौ पौधा, जिनके फल फटने की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है वह एक किलो सौ पौधे अनुसार डालें। साथ ही साथ इसके अंदर आप अगर लोहे की कमी आपकी पत्तियों में ज़्यादा न्यूट्रिशन इफिशियंसी देखने को मिलती है, जैसे कि ये जिंक की कमी इसके अंदर दिख रही है, ये इस प्रकार से अगर न्यूट्रिशन की इफिशियंसी आप पहचान सकते हैं कौन से तत्व की कमी है, उस अनुसार ये जैसे कि ये पत्तियों पे दिख रही है, इस प्रकार से अगर आप तत्व की पहचान कर सकते हैं तो आप इसके अंदर फेरस सल्फेट तीन से चार किलो प्रति सौ पौधा, साथ में आप मैग्नीज सल्फेट दो से तीन किलो प्रति सौ पौधा, ये फर्टिलाइज़र आप उपयोग में ले सकते हैं शुरुआत में बेसल डोज के रूप में। साथ ही साथ आप साथ में माइक्रोराइजा का उपयोग नहीं करें, उसकी जगह आप ह्यूमिक एसिड, अमीनो एसिड का उपयोग कर सकते हैं। अलग अलग कंपनी का मार्केट में उपलब्ध रहता है, उसकी रिकमेंडेड डोज अनुसार उसको उपयोग में ले सकते हैं। फर्टिलाइज़र का आप भुरकाव कर कर इसके अंदर आप हकाई जुताई करके उसको मिला दें। उसके बाद इसमें आप पानी, जब पहला पानी पिलाते हैं, बहुत सारे किसान भाई जनवरी एंडिंग में पिलाते हैं, आखिरी जो सप्ताह रहता है उसके अंदर बहुत सारे किसान भाई फरवरी स्टार्टिंग सप्ते में, पहले सप्ते में पिलाते हैं। तो किसान भाइयों, बाहर आपको फरवरी में देखने को मिलेगी। जैसी बाहर आती है, दूसरे पानी जब पिलाते हैं आप, जब तक बाहर आने लग जाती हैं, छोटी छोटी फुटाव पौधा लेता है, उसके अंदर फूल आने लगते हैं। जो फूल आते हैं फरवरी वाले, वो बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही आसानी से आ जाते हैं। जितनी आसानी से वो आते हैं, उनको टिकाना उतना ही मुश्किल होता है। लगभग सारे किसान भाइयों को जिन्होंने तान नहीं लगाई है, उनके भी फ्लावरिंग आती है और जिनने लगाई है उनके भी आती है, पर उसको टिकाना बहुत ही मुश्किल होता है। तो उसको टिकाने के लिए आप अपनी प्रैक्टिस अनुसार उपयोग में ले, फल को ज़्यादा गलने ना दे। बार बार पानी पिलाते हैं तो एक बार इस वाले सलिए को पिलाएं, एक बार इस वाले को पिलाएं, जिससे कि गलन की शिकायत ना आए। फल सेट होते होते जब छोटा सा फल रहता है, गेहूं जैसा, ज्वार जैसा, जब वो ड्रॉप होता है, तो उससे बचने के लिए आप सिंचाई की पद्धति अच्छे से उपयोग में लें। एक बार पौधे वाला लाइन पिलाएं, एक बार बीच वाला लाइन पिलाएं। शुरुआत में दो पानी तक आप पूरा बगीचा पिलाएं, उसके बाद धीरे धीरे इस प्रकार की प्रैक्टिस करें जिससे कि गलन ना हो। एक प्रकार से फार्मर प्रैक्टिस है, किसी प्रकार से वैज्ञानिक तरीका नहीं है। बाकी हमने खुद ने संतरे की खेती करते हैं हम, तो हम खुद ने प्रैक्टिकल किया हुआ है, इससे काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलता है, गलन वगैरह नहीं मिलती है। और जब फ्लावरिंग आती है तो उससे पहले, जैसे कि अभी बात करें जनवरी चल रहा है, अभी जनवरी का पहला सप्ताह चल रहा है, आज 18 जनवरी से 20 जनवरी के बीच की अपन बात करें तो अभी किसी प्रकार से फ्लावरिंग नहीं है। तो अभी आप इसके अंदर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड एक के जी प्लस प्रोफेनो प्लस साइफर एक लीटर, साथ में सिलिकॉन बेस्ड चिपको या अन्य कोई कंपनी का चिपको 100 से डेढ़ सौ एम एल, पाँच सौ लीटर टैंकर पानी वाले से स्प्रे करें, जिससे कि मच्छर से आप छुटकारा पा सकें। फ्लावरिंग स्टेज पर किसी प्रकार से कोई कीटनाशक का उपयोग ना करें, जिससे कि मधुमक्खी वगैरह नहीं मरे और आपके परागण अच्छा हो, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फल टिका सकें। तो किसान भाइयों, अधिक जानकारी के लिए हम जल्दी ही नया वीडियो लेकर आएंगे और उस पर अपन चर्चा करेंगे। आपको किसी प्रकार से और समस्या आ रही है तो आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी ये भी हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक इस वीडियो को शेयर करें, जिससे कि वे जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। अधिक जानकारी के लिए जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान। धन्यवाद।